मद्यप्रदेश में शिवराज सरकार स्वास्त वयवस्ता दुरस्त करने के लिए करोडों रुपए का बजट खर्च करती है लेकिन इसके बावजूद ग्रामिन इलाकों में आज भी स्वास्त वयवस्ता बेपटरी पर नज़र आती है ताजा मामला जबलपूर के श्यापूरा के सामुदाइक स्वास्त केंद्र गा है जिसका एक वीडियो सोशल मीडिया पर तेजी से वाइरल हो रहा है इस वीडियो में सामुदाइक स्वास्त केंद्रों में मरीजों के बेड़ पर स्ट्रीट डॉग सोते देख रहे हैं इतना ही नहीं पूरे अस्पताल में गंदगी कामबार है अस्पताल के हर कोने में कच्ड़े का धेड़ दिख रहा है और पूरे अस्पताल में स्ट्रीट डॉग ही नजर आ रहे हैं ऐसे में हालत और खराब हो जाते हैं जब अस्पताल में स्टाफ भी नजर नहीं आता जानकारी के मताबिक शेहपुरा के रहने वाले स्धार चैन अपनी गर्वती पतनी को लेकर सुबह करीब तीन बज़े अस्पताल पहुंचे लेकिन वहाँ की हाला देख वो खुद हैरान रह गए यहां पूरे अस्पताल में स्ट्रीट डॉग नजर आ रहे थे स्टाफ की नाम पर केवल एक नर्स थी डॉक्टर मिले लहाजा इस बधाली को सिधार चैन ने अपने मोबाइल में कैद कर लिया और इससे सोशल मेडिया पर शेयर किया जिसके बाद सोशल मेडिया पर ये वीडियो वाइरल हो गया सरकारी एस्पतालों के विवस्थाएं किस तरह से बधाल है ये वीडियो उसकी हकीकत बया कर रहा था उधर वीडियो वाइरल होने के बाद स्वास्त विभाग में हड़कम मच गया आनन फानन में CMHO संजय मिश्रा ने BMO डॉक्टर सी के अतरॉलिया को नोटिस चारी कर 24 घंटे के अंदर जवाब मांगा है देखे अभी मुझे भी वीडियो प्राप्त हुआ है और कलेक्टर साब का मुझे अभी भी फोन भी आया था मुझे उन्होंने निर्देशित किया है कि जो BMO हैं डॉक्टर सी के अतरॉलिया वो तुरंत उन से बात करें मैंने नमबर दे दिया है और मैं स्वयम उसको संजयान में लेके नोटिस जारी कर रहा हूँ BMO को कि इस तरह की अविवस्थाएं अस्पताल में कैसे पाई गई मरीजों को समुचित स्वास्थ सुविधाय मिलना चाहिए और आप जानते हैं कायकल पभियान के अंतरगत अस्पतालों को बड़ा अच्छा बनाया गया है लेकिन उसकी मॉनिटरिंग बहुत जरूरी है तो ऐसा प्रतीत होता है कि जितना ध्यान BMO साब को देना चाहिए उसमें वो ध्यान नहीं दे पा रहे हैं और इसलिए ऐसी समस्याएं आ रही है तो मैं अभी ही नोटिस जारी कर रहा हूँ उनको 24 घंटे में मैंने उसका जवाब मांगा है यदि संतुष्टी पूरुवक जवाब नहीं आएगा तो मैं अपने स्तर पे और कलेक्टर महुदय के माध्यम से जो कारेवाही होगी वो कारेवाही करेगा बहराल जो सस्पताल के वाड में बिमार मरीजों को भर्ती किया जोता है वहां मरीजों के बेट पर आवारा कुट्ते आराम फर्मा रहे हैं और जिम्मेदार अस्पताल प्रवंधन बेफिक्र है लेकिन बदहाली की ये पहली तस्वीर नहीं इससे पहले भी ऐसी कई तस्वीरें स्वास्ते केंद्रों के सामने आई है तस्वीर इसलिए शर्मसार करने वाली है क्योंकि इसी अस्पताल की कुछ दिनों पहले तस्वीर सामने आई थी जहां कडाके की ठंड के बावजूद भी ऑपरेशन कराने आई महला को जमीन पर लिटाया गया था एक तरफ मरीजों को बेड नहीं मिल पा रहा है तो वहीं दूसरी तरफ कुछता बेड पर आराम फर्मा रहे है वाइरल वीडियो अस्पताल प्रशासन की लापरवाही उचागर कर रहा है